शुक्रवार को दोपहर बारह बजकर उनतीस मिनट पर अचानक से लोगों के फ़ोन में एक तेज बीप साउंड के साथ मैसेज डिस्प्ले होने लगा। अचानक फ़ोन पर इस तरह की आवाज़ और मैसेज से हर कोई हैरान रह गया। हर कोई जानने को उत्सुक था कि आखिर तकरीबन सबके फ़ोन में अचानक एक ही वक्त में ये मैसेज क्यों और कैसे आया। दरअसल गवर्नमेंट अपने EMERGENCY ALERT सिस्टम को टेस्ट कर रही है। इसके पहल लोगों के स्मार्टफोन पर अचानक एक मैसेज भेजकर किया गया। इसे तेज बीप साउंड के साथ भेजा गया, जो EMERGENCY ALERT सर्व फ्लैश के साथ आया। इसे लेकर लोगों के मन में तरह तरह के सवाल खड़े हो रहे हैं। इस सिस्टम को टेस्ट के लिए फ्लैश मैसेज दोपहर बारह बजकर उनतीस मिनट पर सब्सक्राइबर्स को भेजा गया था। ये message C dot cell broadcasting system by department of telecom के जरिए भेजा गया था। इसका मकसद EMERGENCY वार्निंग सिस्टम की क्षमताओं और सेल ब्रॉडकास्टिंग सिस्टम की क्षमता और प्रभाव को जांचने के लिए किया जाएगा। आपके मन में यह सवाल जरूर आया होगा कि इस तरह के मैसेज सरकार क्यों टेस्ट कर रही है। दरअसल इस ब्रॉडकास्ट मैसेजिंग सर्विस का इस्तेमाल EMERGENCY के वक्त किया जाएगा। किसी EMERGENCY की स्थिति में लोगों को इस मैसेज के जरिए ALERT किया जाएगा। आपको बता दें कि विभिन्न मोबाइल ऑपरेटरों और सेल ब्रॉडकास्ट सिस्टम की आपातकालीन चेतावनी प्रसारण क्षमताओं की दक्षता और प्रभावशीलता का आकलन करने के लिए ये परीक्षण समय-समय पर देश भर के विभिन्न क्षेत्रों में किए जाएंगे। अब आपको बताते हैं आखिर ये सेल ब्रॉडकास्ट ALERT सिस्टम है क्या। ये सिस्टम एक अत्याधुनिक तकनीक है जो हमें एक निर्दिष्ट भौगोलिक क्षेत्र के भीतर सभी मोबाइल उपकरणों पर आपदा प्रबंधन के लिए महत्वपूर्ण और समय संवेदनशील संदेश भेजने की अनुमति देता है, भले ही प्राप्तकर्ता स्थानीय निवासी हो या आगंतुक। यह सुनिश्चित करता है कि महत्वपूर्ण आपातकालीन जानकारी समय पर अधिक से अधिक लोगों तक पहुंचे। इसका उपयोग सरकारी एजेंसियों और आपातकालीन सेवाओं द्वारा जनता को संभावित खतरों के बारे में सूचित करने और गंभीर परिस्थितियों के दौरान उन्हें सचेत रखने के लिए किया जाता है। सेल ब्रॉडकास्ट का उपयोग आमतौर पर आपातकालीन सतर्क करने के लिए किया जाता है, जैसे कि गंभीर मौसम की चेतावनी जैसे सुनामी, फ्लैश फ्लड, भूकंप, सार्वजनिक सुरक्षा संदेश, निकासी नोटिस, अन्य महत्वपूर्ण जानकारी आदि। परीक्षण अवधि के दौरान लोगों को अपने मोबाइल उपकरणों पर कृत्रिम आपातकालीन सतर्कता संदेश प्राप्त हो सकते हैं। यह ALERT नियोजित परीक्षण प्रक्रिया का हिस्सा है और वास्तविक आपात स्थिति का संकेत नहीं देते हैं। भ्रम से बचने के लिए प्रत्येक परीक्षण चेतावनी को स्पष्ट से नमूना परीक्षण संदेश के रूप में निरूपित किया जाएगा।